जीएस में कंप्यूटर में नंबर कैसे आएंगे? सर PG LLB की तैयारी कर रहे हैं, हमारा यहाँ पे जो है क्वांट हो गया, रीजनिंग हो गया, इंग्लिश भी हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन इतना ज़्यादा सिलेबस है कंप्यूटर में, कंप्यूटर में तो चलो नहीं है, लेकिन जीएस में आप लोगों का सिलेबस है वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उस चीज़ को हम कवर नहीं कर पा रहे हैं, कैसे करें, उसका कोई क्वेश्चन सही नहीं होता है, वहाँ पे कैसे स्कोर आएगा, बहुत सारी दिक्कतें आपके दिमाग में चल रही होंगी। तो दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा गाइड करने वाला हूँ कि किस तरह से आप लोग जो बचा हुआ टाइम है उसके अंदर जीएस के अंदर अच्छा कर सकते हो और कंप्यूटर के अंदर, क्योंकि पिछली बार अगर देखें तो लगभग बीस क्वेश्चन के आसपास आप लोगों को पूछे गए थे जीएस और कंप्यूटर से। अब इस बार भी अगर क्वेश्चन थोड़े कम हुए हैं तो लगभग पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह या बीस क्वेश्चन तक भी आप लोगों को पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ बच्चा जीएस की। जीएस के अंदर आप लोगों का करंट अफेयर आ जाता है, स्टैटिक जीके आ जाता है। अब यहाँ पे आप लोगों को जो टाइम बचा हुआ है अभी के बाद हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ, ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि हम एक डेढ़ घंटा डेली करंट अफेयर्स पे दें, है ना। तो इसके लिए बच्चों आप लोगों को एक काम करना है, देखो मैं आपको पहले सिलेबस दिखाता हूँ, उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि कैसे आप करें। अगर सिलेबस में आप देखें तो दिखने में तो बहुत छोटा सा लग रहा है, लेकिन बहुत खतरनाक सा है। इसके अंदर आपको हिस्ट्री, हिस्ट्री लिख दिया मतलब इसमें हिस्ट्री का सब कुछ आ गया, है ना। यहाँ पे पॉलिटिक्स यानी कि पॉलिटी, पॉलिटी से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, ध्यान रखना, बाकी चीज़ों से। ज्योग्राफी हो गया, कल्चर हो गया, ठीक है, और यहाँ पे आपका साइंस वाला पोर्शन हो गया। बच्चे ये कोई टॉपिक नहीं है, पूरे पूरे सब्जेक्ट है, ध्यान रखना। अब आप लोगों से पॉसिबल नहीं है कि आप इतने टाइम में अगर डिटेल में पढ़ो तो एक सब्जेक्ट भी पढ़ पाओ, लेकिन <clears throat> अपने पास में अब समय कम है और सब्जेक्ट ज़्यादा है, तो ये तो हो गया आप लोगों का नॉर्मल वो चीज़ें जो आप लोगों की यहाँ पर पूरे के पूरे सब्जेक्ट हैं। तो आप लोग इन लोगों इन चीज़ों में बहुत डीप में ना जाकर के, अगर इनमें सबसे पहले आप कुछ पढ़ना है तो आप यहाँ पे पॉलिटी पढ़ेंगे और साइंस पढ़ेंगे, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ से आप लोगों को दो चीज़ें ही सबसे पहले कवर करनी है। ऐसा नहीं कि हम ज्योग्राफी स्टार्ट करें और जीरो से लेकर लास्ट तक हम उसको पढ़ डालें, हो सकता है वहाँ से एक क्वेश्चन भी ना आए, हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन पॉलिटी और साइंस है, यहाँ से आपको तीन चार क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे, पिछली बार भी आए थे, इस बार भी आएंगे। इसके लिए आप लोगों को बहुत बड़ी बड़ी किताबों पर ना जाकर कोई भी शॉर्ट नोट्स पे फोकस करना है। पॉलिटी के लिए आप लोग सिर्फ जो ऊपर ऊपर की काम काम की बातें हैं, नॉर्मल चीज़ें हैं, जो कि अगर करंट अफेयर से भी जुड़ी हुई हो तो सबसे बेस्ट है। आप किसी भी टॉपिक को पढ़े तो करंट अफेयर वाला पोर्शन भी उससे रिलेटेड हो तो आप उसको तुरंत गूगल करके देखें और उसको चीज़ को समझें। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आपको कोई ऐसा क्लास मिल जाए या बुक मिल जाए जिसमें सारे क्वेश्चन उसमें से अंदर से आ जाए, नहीं, ये एक ऐसा चीज़ है बच्चों, आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, बहुत वाइड ये सब्जेक्ट है। तो इसलिए आप किसी भी चीज़ पे अगर दिक्कत में आए तो तुरंत उसको उसको आप देखें, नेट पे गूगल करें और उसको चीज़ को आप लिखें, नोट करें, है ना। जैसे मान लो आप पढ़ रहे हो यहाँ पे पॉलिटी, अब यहाँ पे कोई भी ऐसा अमेंडमेंट हुआ हो राम मंदिर पे, तीन सौ सत्तर पे, कोई भी ऐसी चीज़ हुई तो आप उसको खुद चेक करके खुद उसको लिखें। आपको लगे कि ये चीज़ अभी रिसेंट हुई है तो वो आपको पूछी जा सकती है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका सीए का पोर्शन।
है ना। सीए का पोर्शन ये है कि आप इसको बच्चा ऐसा नहीं है कि डेली पे करो, क्योंकि आपके पास बहुत सारा बर्डन है ना, बहुत सारी चीज़ें आपको कवर करनी है। तो मैं कहूँगा कि आप इसका बल्क रिवीजन करें, सबसे बेस्ट होता है इसका बल्क रिवीजन। बल्क रिवीजन मतलब आपको अगर वन ईयर पर टारगेट करना है तो वन ईयर में से जो लास्ट सिक्स मंथ है ना, इसका करंट अफेयर अपने को ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप देखें कोई लास्ट सिक्स मंथ का आपके पास वीडियो मिल जाए, आप सीधा सर्च करें यूट्यूब पे, या आपको यहाँ पे चैनल पे भी इसकी मैराथन्स मिल जाती हैं। तो आप लोग ये चेक करें कि आप लोगों का <clears throat> लास्ट सिक्स मंथ का एक बल्क रिवीजन आपको मिल जाए, या, या तीन मंथ का, या एक एक मंथ का। तो इस तरह से आप जो भी पढ़ें उसके नोट्स ज़रूर बनाएं करंट अफेयर्स में। आपके पास में लास्ट एग्जाम के टाइम तक एक छोटे से नोट्स तैयार हो जाने चाहिए जिसको आप लास्ट टाइम में रिवाइज कर पाएँ, जो आपने एक बार पढ़े हुए हो। तो सीए को आप लोग बल्क में रिवाइज करें, डेली बेसिस पे थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो आप लोग तीन महीने का, छः महीने का, एक साल का जो भी वीडियो आप देखें, आप हो सके तो वीडियोस से देख करके चीज़ों को करें और उसको नोट करें जहां आपको लगता हो, ठीक है। तो इससे आपको क्या होगा, हैंड टू हैंड चीज़ें याद हो जाएंगी। अब बात आती है static GK. Sir static GK एक बहुत बड़ा पोर्शन है और स्टैटिक के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी है जहां से क्वेश्चन पूछना ही पूछना है, पिछली बार भी आया था। अब जैसे मैं बात करूं बच्चा अवार्ड्स के ऊपर आप लोगों को एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब रिसेंटली ऐसा कोई अवार्ड मिले हो तो आप पिछले जो भी एक साल के अवार्ड्स हो उसको देख डालो, एक सवाल एक सवाल पक्का हो जाएगा। इसके बाद में आप लोगों का यहाँ पे जो है बुक्स के ऊपर, एक तो बुक्स होती हैं जो फिक्स होती हैं पुरानी ट्रेडिशनल की, भैया ये बुक इसने लिखी, ये इसने लिखी, इसने लिखी। एक कुछ रिसेंट बुक्स होती हैं जो चर्चा में होती हैं, प्रचलित होती हैं, उनको आप लोग जरूर देखें, ठीक है ना। अब स्पोर्ट्स है तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो भी आपके स्पोर्ट्स हैं उस चीज़ को एक ही दिन में कवर कर डालें। ऐसा नहीं कि स्पोर्ट्स को लेके घूम रहे हो आप दस दिन तक, नहीं। स्पोर्ट्स कितने हैं, कौन कौन से होते हैं, बेसिक क्या रूल्स होते हैं, अभी कौन कौन से स्पोर्ट्स हाल ही में हुए हैं, तो इस तरह से आप लोग एक एक टॉपिक को तैयार करें, है ना। और इसके मॉक टेस्ट देने से कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि मॉक टेस्ट में आपको क्वेश्चन आता है तो आप कर दोगे, नहीं आता है तो नहीं करोगे, इसमें टाइमिंग का कोई चक्कर नहीं है, है ना। उसके बाद में नेशनल एंड इंटरनेशनल इकोनॉमी के बारे में जो अभी रिसेंट चीज़ें चल रही हैं, तो करंट से रिलेट करके आपको चीज़ों को पढ़ना है, है ना। अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है भैया, अच्छे खासे क्वेश्चन <clears throat> पूछे जाते हैं आपको यहाँ से, ठीक है ना। आ, तो ये चीज़ें जो है आप लोगों की कि कौन कौन सी पर्सनैलिटीज़ जो हैं अभी आ, अभी हाल फिलहाल जो है मेन चर्चा में है, या फिर आपका कि किस किस को अभी अवार्ड मिले हैं, कौन कौन से जो हैं अभी देशों का दौरा किया है पीएम ने, तो वो सारी जो चीज़ें हैं रिसेंट जो एक्टिविटी है उनको आपको फोकस करना है। किसी भी एक बुक से ऐसा नहीं हो सकता कि सारी चीज़ें मिल जाएं, लेकिन फिर भी आप लोगों को बेसिक बेसिक जो स्टैटिक है वो एक बुक से मिल सकता है, तो उसके लिए मैं आपको बुक बता दूंगा। तो बच्चों आप लोगों को अगर स्टैटिक के बारे में बात करें या बेसिक करंट अफेयर की बात करें तो आप लोग छोटी सी किताब यहाँ पे आती है अरिहंत की, तो इसको आप लोग प्रेफर कर सकते हो। अगर आपके पास और कोई बुक है जो आपने पहले से पढ़ रखी है तो आप उसी को पढ़ें, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप नई किताब पढ़ें। लेकिन किसी ने कुछ भी नहीं पढ़ा हुआ, उसको बेसिक अवार्ड्स बेसिक चीज़ें पता करनी है, तो आप लोग कभी भी कोई भी बुक आज तक के लिए अपडेट नहीं होती, ध्यान रखना।
कोई बुक ऐसी नहीं है कि जो आप आज पढ़ो और आज तक अपडेट हो, नहीं, क्योंकि नई चीज़ें डेली होती हैं तो डेली बुक में ऐड होना पॉसिबल नहीं है, वो आपको खुद से गूगल करके या खुद से चेक करके आपको देखना पड़ेगा, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब इसके बाद में बात आता है कंप्यूटर। देखो कंप्यूटर अगर किसी ने बेसिक पढ़ा हुआ है, अगर किसी ने थोड़ा बहुत भी कंप्यूटर का ज्ञान भी है ना, तो वो भी आधे क्वेश्चन कर लेगा। लेकिन फिर भी अगर सिलेबस की बात करें तो आप लोगों को बेसिक फंडामेंटल्स है ना, कंप्यूटर की जो फुल फॉर्म्स हैं, सीपीयू क्या फुल फॉर्म क्या होता है, या आपको जो फुल फॉर्म्स है वो पूछता है, शॉर्टकट कीज फिक्स है, एक क्वेश्चन यहाँ से और एक क्वेश्चन यहाँ से आना है, ठीक है ना। अब उसके बाद विंडोज़ के बारे में, ऑफिस के बारे में, एम एस वर्ड के बारे में और स्टोरेज डिवाइस के बारे में एक क्वेश्चन आपको आना ही आना है। तो आप इनको टॉपिक वाइज स्टडी करें कि आज मेरे को स्टोरेज डिवाइस और ये चीज़ें मेरे को करनी करनी है। तो इस तरह से आप लोग नोट्स बनाते हुए, नोट्स बनाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन लास्ट टाइम में जब आप पढ़ोगे ना तो एक रात में सब कुछ रिवाइज हो जाएगा, एक दिन में सब कुछ रिवाइज हो जाएगा। तो इसलिए खुद के नोट्स जरूर बनाना। कंप्यूटर नेटवर्क्स हैं, वेबसाइट हैं, वेब ब्राउजर्स हैं, कंप्यूटर वायरस क्या होते हैं, कितने होते हैं, कौन से होते हैं, कैसे दूर कर सकते हैं, तो आउटपुट डिवाइसेस क्या हैं, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, कौन कौन से हैं, कौन कौन से अभी चल रहे हैं हाल फिलहाल में। तो इसको भी मैं यहाँ पे एक छोटी सी किताब में आपको बता रहा हूँ। हालांकि आप जिस चीज़ को भी पढ़ना हो ना, आप उसको गूगल करो या यूट्यूब पे लिखो, आपको उससे रिलेटेड वीडियोस मिलेंगी, आप उसमें से बेस्ट छांटो और उसके नोट्स तैयार करो और उससे पढ़ो। फिर भी आपको अगर बेसिक कंप्यूटर की जानकारी चाहिए हो तो आप यहाँ पे एक पचास साठ किताब पेज की किताब आती है लूसेंट की, छोटी वाली लेना, बहुत बड़ी पढ़ने का अभी टाइम नहीं है, हालांकि बढ़िया तो होती है वो, लेकिन अभी आपके पास टाइम नहीं है, ठीक है ना। और फिर भी आप अगर जो बुक है वो आ, ऐसी परचेज करना चाहते हो जिसके एक बुक के अंदर सारी चीज़ें मिल जाएं, क्वांट भी, रीजनिंग भी, जीएस भी, इंग्लिश भी, सब चीज़ें मिल जाएं, तो आप लोग यहाँ पे अड्डा 247 की साइट पे जाके बुक सेक्शन के अंदर जाके आप CUET के लिए जो बुक आती है जनरल टेस्ट की, वो आप प्रेफर कर सकते हो। वही क्वांट, वही रीजनिंग, वही इंग्लिश आपके पूछा जाता है। तो ये इसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वगैरह जो हैं वो तो उसी एग्जाम के दिए होंगे, लेकिन आपके काम आ जाएंगे, ठीक है ना। और अगर आप चाहते हो कि इस बचे हुए टाइम के अंदर आप लोगों की बढ़िया तैयारी हो जाए, चालीस दिन के आसपास का टाइम बचा है बच्चा आपके पास, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मेरे पास ना तो कोई नोट्स है, ना कोई किताब है, ना मैंने कुछ पढ़ा है, ना कुछ नहीं किया, तो आपको मैं एक वन सॉल्यूशन देता हूँ। आप लोग यहाँ पे जो है प्रतिज्ञा 2.0 जो बैच है वो आप जैसे बच्चों के लिए जो लास्ट टाइम तक अभी तक पढ़े हुए नहीं हैं, आपको सिलेबस भी करना है, रिवीजन भी करना है, डाउट्स भी पूछने हैं, क्वेश्चन पीडीएफ भी चाहिए, है ना, और सारी चीज़ें आपको मिल जाएँ। तो मैं आपको बता दूँ प्रतिज्ञा 2.0 जो बैच है इसमें आपको क्लासेस मिल जाएंगी लाइव और रिकॉर्डेड, डाउट सेशन होंगे, मॉक टेस्ट भी नहीं खरीदने पड़ेंगे, इसी में मिल जाएंगे, चैप्टर वाइज पीडीएफ मिल जाएंगी, क्लास नोट्स मिलेंगे, हमारी गाइडेंस मिलेगी, और कोर्स फी जो है वो भी बहुत अफोर्डेबल है, जो कि आप लोगों को फिलहाल रिपब्लिक डे का ऑफर चल रहा है भैया, तो ये आपको 80% डिस्काउंट में मिल जाता है। आप लोगों को कोड यूज़ करना है मेरा S829, इस कोड के साथ अगर आप जुड़ते हो तो आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस भी मिलती है। उसके लिए मैं आपको मेल आईडी दे रहा हूँ, आप मुझे कुछ भी पूछ सकते हो, बात कर सकते हो, कोई भी हेल्प चाहिए हो तो आप ले सकते हो। तो ये प्रतिज्ञा 2.0 जो बैच है आप लोगों का, ये आप लोगों का श्योर सिलेक्शन बैच हमने यहाँ पे लॉन्च किया है, क्योंकि इसके अंदर आप लोगों की चीज़ें सारी कवर हो जाएंगी लास्ट बचे हुए टाइम के हिसाब से। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिए बच्चों। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि ये आपको डिस्काउंट कोड जो है वो यूज़ करना है। अगर आप बुक परचेज करते हैं तो आपको ये कोड यूज़ कर लेना है। और आपको मैं मेल आईडी बता दे रहा हूँ, Amit dot Sharma At the rate Adda two four seven dot com, Adda two four seven dot com. तो यहाँ पे आप मुझे मेल करके जो भी आपकी क्वेरी हो या फिर इसी वीडियो के कमेंट में भी आप मेरे को मेल करके पूछ सकते हो जो भी आपको पूछना है, ठीक है। तो अपनी तैयारी को बढ़िया कर दो, चीज़ें आपके हाथ में हैं अभी तक, तो अभी भी आप तैयारी अच्छे तरीके से कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन उसके बाद फिर समय ज़्यादा हो जाएगा तो आपको दिक्कत होगी, ठीक है ना। या आप लोगों को अगर कोई महापैक खरीदना है जिसमें आप लोग क्लैट की तैयारी कर रहे हो, PG LLB की, MSCET की, तो आपको यहाँ पे ना महापैक का ऑप्शन मिल जाता है। मैं आपको बताता हूँ, जैसे आप अड्डा 247 की साइट पे जाएंगे ना, तो आप यहाँ पे जाओगे UG PG entrance exam, ठीक है, लॉ एंट्रेंस यहाँ पे लिखा होगा। ये महापैक होता है जो कि नॉर्मल बैच से हज़ार पंद्रह सौ रुपये एक्स्ट्रा होता है, लेकिन इसमें आपको एक साल के लिए सारे बैचेस मिल जाते हैं, आपको दोबारा कोई बैच खरीदना नहीं पड़ता, ठीक है ना। सिर्फ हज़ार पंद्रह सौ के डिफरेंस में आपको ही मिल जाता है। जैसे ये महापैक है, ये दिखा रहा है 8360 का, तो आप इसको यहाँ से लेते हैं तो ये और भी कम हो जाता है अगर आप यहाँ पे S829 code का यूज़ करते हैं, S829। तो यहाँ पे फिलहाल अभी 80% ऑफ चल रहा है बच्चा। अगर आप अभी इससे जुड़ते हो तो आपको ये ऑफर का लाभ मिल जाता है। हो सकता है ये आपका आज तक शाम तक रहे, तो ये आपको 7600 में, ऐप से लेते हो तो ये लगभग 7000 के आसपास आपको मिल जाएगा, जहाँ की आपको 5000 के आसपास प्रतिज्ञा 2.0 वाला मिल जाता है अगर आप उसको ऐप से जाकर के परचेज करते हो, है ना। वो भी यहीं अवेलेबल है, उसको अगर आप देखोगे तो वो बैच भी आपको यहीं मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आप गए CUET LLB पे, तो ये प्रतिज्ञा 2.0 है, है ना, इसको भी आप यहाँ से जाकर के एनरोल कर सकते हो। तो इसमें अगर आप यहाँ पे कोड यूज़ कर लेते हो क्या, S829, S829, ठीक है, तो ये आपको 5000 के आसपास का बैच मिल जाता है। तो बच्चों ये इन्फॉर्मेशन आपके काम आई होगी। कोई आपको डाउट है तो आप नीचे वीडियो में कमेंट कर सकते हो, पूछ सकते हो। फिर मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।